नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मित्रों, आप सभी साथियों का मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं, चाहे आप प्रथम सेमेस्टर में हैं, चाहे आप तेईस बैच में एडमिशन ले रहे हैं, चाहे आप इक्कीस बैच के तृतीय सेमेस्टर का पेपर दे रहे हैं। आज गणित विषय का पेपर रहा है, निश्चित तौर पे तमाम सारे यूट्यूब चैनलों पर आपने देख लिया होगा और आपके बड़े भाई छोटे भाई ने पेपर हल करके आपको दिखा दिया होगा। मित्रों, पेपर को हल करवाना या पेपर के बारे में बताना मेरा कोई उद्देश्य नहीं है, क्योंकि आसान पेपर आया था। आज बैक वाले पेपर और जो वो सभी पेपर हुए हैं उसका मैं सोल्यूशन आपको देने वाला हूं कि क्या-क्या होने वाला है। और दूसरी चीज़, तृतीय सेमेस्टर के बच्चे जो आगे तृतीय सेमेस्टर में मैथ देने वाले हैं, हम उनके लिए बात करने वाले हैं। कुछ बच्चों का पेपर थोड़ा सा गड़बड़ गया है, हम उनकी भी बात कर लेते हैं। मित्रों, सबसे पहले जल्दी जल्दी मैं दो चार मिनट के अंदर सभी क्वेश्चन का हल आपको दे देता हूं। सबसे पहले बात, पहले क्वेश्चन का जो आंसर होगा तीन बटे चार का जो योज्य प्रतिलोम होता है वो होता है माइनस तीन बटे चार। क्या होता है? माइनस तीन बटे चार होता है। दूसरा है, आ, किसी किस संख्या के किसी संख्या के 60 परसेंट में 32 जोड़ने पर जो संख्या प्राप्त होगी वो होगी मित्रों 80। ठीक है, वह संख्या क्या होगी? 80 होगी। 80 का 60 परसेंट में आप जब 32 जोड़ेंगे ना, 80 गुणे साठ बटे सौ, देखिए आठ छः अड़तालीस, अड़तालीस में जैसे ही आप 32 जोड़ेंगे 80 हो जाएगा। ठीक है, तो मित्रों वह संख्या क्या होगी? 80 होगी, ध्यान रखिएगा। और जो तीसरा सवाल आया है, चार सौ पचपन में, चार सौ पचपन में पाँच के पाँच तथा दूसरे पाँच के स्थानीय मान के अंतर एवं योगफल का गुणनफल क्या होगा? इसका देखिए पाँच और ये क्या होगा? पचास, ये होगा पचास। इसका जो योगफल होगा कितना होगा? योगफल क्या होगा? योगफल होगा मित्रों पचपन और अंतर कितना होगा? अंतर कितना होगा मित्रों? अंतर होगा पैंतालीस। पचपन और पैंतालीस का जब गुणनखंड गुणनफल करेंगे चौबीस सौ पचहत्तर आएगा। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चौथा क्वेश्चन है, जीरो का रोमन अंक नहीं होता है। जीरो आज तक आपने रोमन अंक जो देखा है वो हमेशा एक दो तीन से शुरुआत होती है, जीरो का कोई रोमन अंक नहीं होता है। पांचवा सवाल देख लीजिए। पांचवा सवाल है पच्चीस बटे पच्चीस धन तीन बटे सौ धन चार बटे एक हजार। जब इसको करेंगे हो जाएगा पच्चीस धन तीन बटे सौ का मतलब दशमलव जो है नीचे दो जीरो रहता है, दशमलव दो जीरो इधर आता है, दो अंक इधर आता है। जब दशमलव नहीं है तो इसका मतलब दशमलव यहाँ है, दो अंक लाइए दशमलव जीरो तीन हो जाएगा, धन तीन अंक का इधर आ जाएगा दशमलव जीरो जीरो चार हो जाएगा। अब इसको ऐड करना है आपको, ऐड कर लीजिए पच्चीस दशमलव जीरो जीरो, दशमलव के नीचे दशमलव दशमलव जीरो तीन, दशमलव के नीचे दशमलव दशमलव जीरो जीरो चार, ऐसे ही हम इसे हल करते हैं। चार तीन जीरो पच्चीस दशमलव जीरो तीन चार इसका सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। ठीक है, ये पांचों बहुविकल्पी आप देख लिए होंगे, निश्चित तौर पे अगर कोई इधर उधर हो तो आप देख लीजिएगा, यही पांचों बहुविकल्पी सही है। उसके बाद आइए छठे सवाल पर हम चलते हैं। देखिए इस सवालों में मैं हल करके आपको बहुत बेहतरीन समझा नहीं पा रहा हूं। छठा सवाल देख लीजिए, बीस सही दो बटे तीन मीटर लंबी रस्सी में पाँच सही एक बटे आठ मीटर काटा गया, शेष रस्सी की लंबाई क्या होगी? इसका मतलब बीस सही दो बटे पाँच, बीस सही दो बटे तीन में से आपको पाँच सही एक बटे आठ घटाना है, घटाना है बीस तिहाई साठ दो बासठ बटे तीन माइनस पाँच अट्ठे चालीस एक इकतालीस बटे आठ, तीन और आठ का एलसीएम चौबीस होगा, तीन अट्ठे चौबीस, आठ से गुणा कर दीजिए, आठ दूनी सोलह का छः हासिल एक, आठ छः अड़तालीस एक उनचास, माइनस आठ तिहाई चौबीस, तीन एक के तीन चौका बारह, चार सौ अट्ठानवे में से जब आप बारह को घटाएंगे, आठ में से तीन गया पाँच, नौ में से दो गया सात, चार में से एक गया तीन, तीन सौ पचहत्तर बटे चौबीस आ जाएगा, ठीक है। अब तीन सौ पचहत्तर बटे चौबीस देख लीजिएगा, आठ में से तीन गया पाँच, नौ में से दो गया सात, चार में से एक गया तीन बटे चौबीस, ठीक है ना। और अब इसे तीन सौ पचहत्तर बटे चौबीस को हल कर लीजिए, तीन सौ पचहत्तर भागे चौबीस कर दीजिए, चौबीस एक के चौबीस होता है, ठीक है, चौबीस एक के चौबीस, सात में से चार गया तीन और तीन में से, तीन में से दो गया एक और फिर पाँच, चौबीस पंचे एक सौ बीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस होता है, यहाँ गया पंद्रह, इसका मतलब कितना आ गया पंद्रह, तो पंद्रह सही पंद्रह बटे चौबीस, पंद्रह सही पंद्रह बटे चौबीस आप इसे लिख सकते हैं। अब इसे तीन से काट दीजिए, तीन पचे पंद्रह, तीन अठे चौबीस, पंद्रह सही पाँच बटे आठ, ठीक है, यही इसका उत्तर हो जाएगा। छठा सवाल हो गया। सातवां सवाल देख लीजिए। सातवां सवाल है, किसी गांव में पुरुषों की संख्या इतनी है और महिलाओं की संख्या इतनी है, ज्ञात कीजिए कि पुरुषों की संख्या महिलाओं की संख्या से कितनी अधिक है। पुरुषों की संख्या महिलाओं की संख्या, मान लीजिए घटाना है आपको, ठीक है, घटाना है छः X Y plus five Y square minus आठ जेड। अब बताइए किसी गांव में पुरुषों की संख्या आठ है और महिलाओं की संख्या तीन है, तो आपसे अगर मैं कहूं कि बताइए पुरुषों की संख्या महिलाओं से कितना अधिक है, तो आप कितना कहेंगे, पांच अधिक है, तो आठ में से तीन को घटाते हैं आप, वैसे यहां कर लीजिए छः एक्स वाई प्लस पाँच वाई स्क्वायर माइनस आठ जेड माइनस माइनस जब भी आप घटाइएगा इसे जो है ब्रैकेट में अगला अगला वाला ब्रैकेट में कर लीजिएगा, मैंने बढ़ाया बहुत अच्छे से, two X plus X Y minus two Y, यही है ना। अब कर लीजिए six X Y plus five Y square minus आठ जेड माइनस माइनस अंदर जब जाता है तो माइनस अंदर जब जाता है तो चिन्ह बदल देता है, minus two X minus X Y plus two Y हो जाएगा। अब देखिए कोई सजातीय मिल रहा है आपको, सजातीय यह मिल रहा है, सजातीय यह मिल रहा है, तो कितना, पहले पाँच वाई, पाँच वाई स्क्वायर, घात जो है पहले बड़ी लिखते हैं बाद में, अगर घात इधर उधर कर दी है तो भी कोई दिक्कत आपको नहीं लेनी है, वैसे कह रहा हूं कि पहले घात को बड़ी लिखना चाहिए। पाँच वाई स्क्वायर पहले हो गया, उसके बाद आप देख लीजिए ए एक आपस में जो है सजाती हैं, बिरादर हैं, तो हो जाएगा पाँच एक्स वाई हो जाएगा, छः में से एक है पाँच एक्स वाई और पाँच प्लस का है, हो जाएगा, ठीक है, माइनस आठ जेड हो जाएगा, माइनस आठ Z minus two X plus two Y, यही इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी है। आगे मैं सवाल हल करता हूं मित्रों, आठवां सवाल देख लीजिए क्या है।
आठवां सवाल आपके बीच है, दशमलव का योग करना है। दशमलव का योग, योग कर लीजिए, इक्यावन दशमलव तीन, कोई दिक्कत है? इक्यावन दशमलव तीन, पाँच सौ, दशमलव के नीचे दशमलव का जोड़ करते समय दशमलव के नीचे दशमलव लिखते हैं, दशमलव के नीचे दशमलव लिखिएगा। उसके बाद लिखा गया है पाँच सौ दस, पाँच सौ दस दशमलव जीरो तीन, पाँच सौ दस दशमलव जीरो तीन, उसके बाद इक्यावन सौ, इक्यावन सौ, इक्यावन सौ दशमलव जीरो जीरो तीन, इक्यावन सौ दशमलव जीरो जीरो तीन, उसके बाद पाँच हजार एक, पाँच के आगे तीन जीरो है, एक दो तीन, तीन जीरो है, फिर एक है, फिर दशमलव है, फिर लगा है जीरो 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 जीरो, फिर तीन लिखा है। बस आपको यही ऐड कर लेना है। अब जहाँ पे संख्या कुछ नहीं वहाँ पे जीरो बढ़ा सकते हैं आप अपने सेफ्टी के लिए, ठीक है, बढ़ा दीजिए यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। अब जोड़ लीजिए, तीन हो गया, फिर ये तीन हो गया, फिर यहाँ पर तीन आ गया, फिर यहाँ पर तीन आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर दशमलव लग गया, एक एक दो हो गया, पाँच एक छः हो गया, पाँच एक छः हो गया, पाँच हो गया, पाँच हो गया, इसका उत्तर आ गया, ठीक है ना, सही जोड़ा गया है ना। नौवां सवाल देख लीजिए। नौवां सवाल क्या कहता है, वह बड़ी सी बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, उनचास उनसठ एक सौ नौ से नौ को भाग देने पर शेषफल क्रमशः एक तीन पाँच शेष बचे। लसा मसा वाले मैंने बताया है, उनचास में से क्रमशः जब ऐसा पूछा जाता है तो उनचास उनसठ और एक सौ नौ। अब इसमें से जो है पहले क्रमशः एक बचे, फिर तीन बचे, फिर पाँच बचे, घटा दीजिए, अड़तालीस उनसठ, उनचास में से तीन गए छप्पन, एक सौ नौ में से पाँच गए एक सौ चार। अब इसका हम क्या करेंगे, इसका हम एच सी एफ निकाल लेंगे। क्या निकाल लेंगे, H C F. H C F आप निकाल लीजिएगा। कितना, एक सौ चार में हम अड़तालीस से कर देते हैं, एक सौ चार भागे अड़तालीस, अड़तालीस दो ही छियानवे, कितना आ गया, छियानवे में चार चार आठ आ गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए फिर अड़तालीस यहाँ रख देंगे, एल सी एम निकालता आप, एच सी एफ निकालना आप जानते होंगे, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। आठ छक्का अड़तालीस हो जाएगा, एच सी एफ कितना आ गया, आठ आ गया। फिर आठ से देखिए अड़तालीस आसानी से कट जाएगा, तो संख्या क्या आ जाएगी, उत्तर यही आपका आठ आ जाएगा। आठ से आप उनचास में भाग करेंगे तो आठ छक्का अड़तालीस एक शेष बचेगा, उनसठ में भाग करेंगे आठ छक्का अड़तालीस आठ सत्ते छप्पन तीन शेष बचेगा, एक सौ नौ में भाग करेंगे बारह, आठ से भाग करेंगे तो आठ बारह अट्ठे छियानवे तेरह अट्ठे एक सौ चार, पाँच शेष बचेगा। कोई दिक्कत, उत्तर आपका कितना आएगा, आठ आएगा, ठीक है। आठवां सवाल हो गया। चलिए मित्रों, नौवां सवाल हो गया। दसवां सवाल आप देख लीजिए। दसवां सवाल पटरी और प्रकार की सहायता से आपको कोण बनाना है। मैंने पूरी पूरे इत्मीनान से उसे पढ़ाया था और पटरी प्रकार से कोण बनाने वाले जो वीडियो थे हमारे 35 से चालीस हज़ार बच्चे देखे थे, पैंतीस हज़ार प्लस बच्चे जो है इसे देखे थे, तो आप भी देखे होंगे तो आपका भी हो गया होगा, कोई दिक्कत आपको नहीं लेनी है। उसके बाद ग्यारहवां सवाल देख लीजिए मित्रों। ग्यारहवां सवाल कहता है समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। मित्रों मैंने क्षेत्रफल वाला फार्मूला भी आपको बताया था, जब फर्स्ट सेमेस्टर आपको पढ़ाया था उसी में बताया था। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है अंडर रूट तीन बटे चार गुणे भुजा का वर्ग होता है। तो भुजा कितनी इसका दिया गया है, भुजा है मित्रों चार सेंटीमीटर, तो अंडर रूट तीन बटे चार गुणे चार का वर्ग मतलब चार गुणे चार कर दीजिए, चार से चार कैंसिल हो जाएगा, चार रूट तीन Centimetre square, centimetre square. इसका क्या आ जाएगा? क्षेत्रफल आ जाएगा। कोई दिक्कत आपको नहीं लेनी है। चलिए मित्रों, बारहवां सवाल देख लीजिए। एक आयताकार बगीचे की लंबाई चौड़ाई में अनुपात पाँच अनुपात तीन है। यदि आयताकार बाग का क्षेत्रफल 1500 वर्ग फीट है तो बाग के चारों ओर तार लगाने के लिए कुल कितना खर्चा आएगा? मित्रों, बाग के चारों ओर तार लगाना अर्थात बाग के जो परिमाप है, परिमाप की चर्चा कर रहा है। देखिए मित्रों, ध्यान रखिएगा, इसके आयताकार बगीचे की लंबाई चौड़ाई छः पाँच तीन है, तो मानते हैं इसकी लंबाई जो है पाँच यक्स है और चौड़ाई इसकी कितनी है, चौड़ाई इसकी तीन यक्स है, ठीक है। उसके बाद कहा है आयताकार बाग का क्षेत्रफल पंद्रह सौ वर्ग मीटर है। प्रश्नानुसार क्या दिया है, प्रश्नानुसार दिया है, प्रश्नानुसार दिया है क्षेत्रफल कितना है, क्षेत्रफल कितना है पंद्रह सौ वर्ग मीटर है। तो पाँच यक्स गुणे तीन यक्स, पाँच यक्स गुणे तीन यक्स बराबर पंद्रह सौ। यहाँ पर देखिए पाँच तीन पंद्रह यक्स स्क्वायर बराबर पंद्रह सौ हो जाएगा, तो यक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा पंद्रह सौ में सौ हो जाएगा ना, यक्स स्क्वायर बराबर सौ हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी अंडर रूट सौ, अर्थात एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी दस आ जाएगी। जब एक्स की वैल्यू दस आ जाएगी तो इसकी लंबाई कितनी हो जाएगी दस पच्चीस पचास, चौड़ाई कितनी हो जाएगी दस तिहाई तीस, लंबाई पचास है चौड़ाई तीस है, तो इसका परिमाप कितना हो जाएगा, तो परिमाप कितना हो जाएगा, क्योंकि बाग के चारों ओर, बाग के चारों ओर मतलब चारों ओर का मतलब आ, क्या करना है हमें, उसके परिमाप याद करना है, ठीक है। तो परिमाप हो जाएगा दो ब्रैकेट में लंबाई धन चौड़ाई, दो ब्रैकेट में पचास धन तीस, तो पचास तीस अस्सी दुइया एक सौ साठ, एक सौ साठ मीटर जो है उसकी क्या आ गया, परिमाप आ गया। अब देखिए बाग के चारों ओर तार लगाने कितना खर्चा आएगा, जबकि तार का मूल्य बारह रुपया फीट है, ठीक है मित्रों, ये फीट में आया है, मीटर नहीं है फीट है, ये फीट है, बारह रुपया फीट। एक फीट का खर्चा कितना आता है, एक फीट का खर्चा आता है बारह रुपया, तो 160 फीट का खर्चा कितना आएगा, आप सभी लोग जानते हैं 160 गुणे बारह कर दीजिए, कोई दिक्कत आपको, बारह जीरो जीरो बारह छह बहत्तर दो यहाँ से सात, बारह के बारह सात उन्नीस, उन्नीस सौ बीस रुपया आएगा। कोई दिक्कत हमें नहीं लगता है कोई दिक्कत आपको हुई होगी, है ना, बहुत आसानी से आप सवाल कर, हल कर लिए होंगे, है ना। चलिए अगला सवाल आपको बताता हूं, तेरहवां सवाल देख लीजिए, त्रिभुज किसे कहते हैं, त्रिभुज किसे कहते हैं मित्रों, त्रिभुज किसे कहते हैं, तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति को हम त्रिभुज कहते हैं, ठीक है। उसके बाद कहा है भुजाओं एवं कोणों के आधार पर त्रिभुजों का सचित्र वर्णन, सचित्र वर्गीकृत कीजिए। न्यून कोण भुजाओं के आधार पर, भुजाओं के आधार पर हम तीन प्रकार से कोण पढ़ाए हैं। एक होता है समबाहु त्रिभुज, ठीक है, एक होता है समबाहु त्रिभुज, एक होता है विषमबाहु त्रिभुज, एक होता है समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, ठीक है। अब समबाहु में क्या होता है, तीनों कोण तीनों भुजाएं बराबर होती है, विषमबाहु में कोई बराबर नहीं होता है, इस तरीके से होता है, ठीक है। और समद्विबाहु में क्या होता है, समद्विबाहु में दो दो भुजाएं बराबर होती हैं, आप निकाल लिख लीजिए, ऐसा कर कर सकते हैं। और कोण के आधार पर एक होता है न्यून कोण, एक होता है समकोण, एक होता है, एक होता है न्यून कोण, एक होता है समकोण, एक होता है अधिक कोण, ठीक है, एक होता है अधिक कोण। ये तीन प्रकार के त्रिभुज होते हैं। अब न्यून कोण क्या होता है, जिसमें एक कोण जो है नब्बे अंश से कम होता है। समकोण में इस तरीके से कोण बनता है। अधिक कोण में एक कोण जो है इस तरीके से बना दीजिए, इस तरीके से ये अधिक कोण हो जाएगा। और इस तरीके से बना दीजिए नब्बे अंश से कम में इस तरीके से, तो ये अधिक कोण हो जाएगा, ठीक है। हमें लगता है कि आप ये लिख लिए होंगे, निश्चित तौर पे मैं ये सवाल कराया हूं। अगला बात करते हैं रचिता, रचित चौथा, चौदहवां सवाल है। चौदहवां सवाल कहता है कि रचित अपनी मासिक आय का 80 परसेंट खर्च करके 120 रुपया मासिक बचाता है, उसकी वार्षिक आय एवं खर्च ज्ञात कीजिए। ठीक है मित्रों, ध्यान रखिएगा, रचित अपनी मासिक आय का 80 परसेंट खर्च कर देता है, खर्च करके 120 रुपया मासिक बचाता है। मान लीजिए रचित की जो है मासिक आय, रचित की मासिक आय, रचित की मासिक आय माना रचित की मासिक आय सौ रुपया है, रुपया सौ है, ठीक है, सौ है, और वह अस्सी परसेंट खर्च कर देता, अस्सी प्रतिशत खर्च करता है, खर्च करता है, अस्सी परसेंट खर्च करता है मतलब सौ का अस्सी परसेंट कितना हो जाएगा, सौ का अस्सी परसेंट अस्सी रुपया होगा, अस्सी रुपया होगा ना, सौ का अस्सी परसेंट कितना होगा, अस्सी रुपया होगा। ध्यान रहे, खर्च वो अस्सी रुपया आप कर देता है, सौ रुपया वह कमाता है, तो बचाता कितना है, तो बचाता कितना भैया, बच, आप कहेंगे भैया सौ सौ रुपया कमाता, अस्सी रुपया खर्चा कर देता है, बीस रुपया बचाता है। ये तो आपने माने वाले में से निकाला ना, अगर उसकी आय सौ रुपया है तो इसका मतलब वो बीस रुपया बचाता है, और जबकि सवाल में दिया गया है वह एक सौ बीस रुपया बचाता है। प्रश्नानुसार क्या है, प्रश्नानुसार क्या दिया है, जबकि वह एक सौ बीस रुपया बचाता है, मतलब जो बीस रुपया आपने मान करके सवाल लगाया है बीस रुपया, इसकी वास्तविक वैल्यू एक सौ बीस के बराबर है। बीस बराबर एक सौ बीस, तो एक बराबर कितने हो जाएगा, एक सौ बीस बटे बीस के बराबर हो जाएगा। और नीचे आ रहा है एक बीस बटे एक सौ बीस, सौ बराबर कितने हो जाएगा, मतलब उसकी रचित की मासिक आय। देखिए ध्यान रखिएगा, बीस छक्का एक सौ बीस, सौ छक्का छह सौ, सौ बराबर हो जाएगा छह सौ के, है ना, आ रहा है ना। तो रचित की मासिक आय कितनी हो जाएगी, छह सौ रुपया हो जाएगी। और क्या पूछा है, रचि, रच, रचित की वा, वार्षिक आय, जी जी बिल्कुल, तो उसकी वार्षिक आय, हाँ वार्षिक आय पूछा है क्या, हाँ मासिक आय जो आई है, हाँ मित्रों जो उसकी ए आई है ना छह सौ, ये मासिक आय आई है। अगर वार्षिक आय पूछे, ध्यान रखिएगा ये सवाल थोड़ा सा आपको घुमाया है, अगर वार्षिक आय पूछे तो छह सौ गुणे बारह कर दीजिएगा, ठीक है, बारह छक बहत्तर सौ रुपया उसकी वार्षिक आय हो जाएगी। और उसके बाद जो है योम खर्च भी ज्ञात करना है, एक महीने में कितना खर्चा कर रहा है, एक महीने में एक सौ बीस रुपया खर्चा कर रहा है ना, नहीं एक महीने में कितना खर्चा कर रहा हो, अस्सी रुपया वो खर्चा कर रहा है ना, एक महीने में अस्सी रुपया खर्चा कर रहा है ना, तो साल भर में कितना खर्चा करेगा, वार्षिक खर्च, ये वार्षिक आय है, ये वार्षिक आय है, और वार्षिक खर्च कितना होगा, वार्षिक खर्च, वार्षिक खर्च उसका अस्सी रुपया एक महीना में, तो बारह रुपया, बारह महीना में नौ सौ साठ रुपया वार्षिक खर्च होगा। ध्यान रखिएगा, ये सवाल थोड़ा सा हो सकता है कि जो बच्चा बेहतरीन होगा गणित में वही कर पाया होगा, ठीक है। आगे मैं बात करता हूं मित्रों पिक्टोग्राफ, किसकी बात करता हूं, पंद्रहवां पंद्रहवा बात करता हूं मित्रों पिक्टोग्राफ की। मित्रों पिक्टोग्राफ अगर जो बच्चा हमारी वीडियोज देख करके गया होगा हंड्रेड परसेंट पिक्टोग्राफ का सवाल गलत नहीं हुआ होगा, ये दावा मैं करता हूं, क्योंकि पिक्टोग्राफ बहुत आसान है। मैं यहां पे करके दिखाने वाला नहीं हूं क्योंकि तृतीय सेमेस्टर के बारे में कुछ चीजें हमें बोलनी है, ठीक। सोलहवां सवाल देख लीजिएगा। सोलहवां सवाल, एक वृत्त की परिधि 22 मीटर है। अगर परिधि दिया गया है, परिधि जो वृत्त की होती है टू पाई आर होता है 22 मीटर, तो दो गुणे बाईस बटे सात, दो गुणे बाईस बटे सात गुणे आर बराबर बाईस, ठीक है। तो 22 से 22 कैंसिल हो जाएगा, आर बराबर हो जाएगा सात बटे दो मीटर। तो वृत्त की त्रिज्या कितनी, वृत्त की क्षेत्रफल कितना होता है, वृत्त का क्षेत्रफल होता है मित्रों, वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात है, आर की वैल्यू सात, सात बटे दो है, इसको दो बार गुणा कर दो, आर स्क्वायर आ जाएगा। सात से सात कैंसिल, दो ग्यारह बाईस, ग्यारह से सतहत्तर बटे दो, तो कितना आ जाएगा साढ़े अड़तीस, साढ़े अड़तीस वर्ग मीटर जो है एक किसका आ जाएगा, वृत्त का क्षेत्रफल आ जाएगा, ठीक है। सोलहवां सवाल हो गया। सत्रहवां सवाल मित्रों देख लीजिए। सत्रहवां सवाल आपके बीच कहा गया है, एक कक्षा में साठ विद्यार्थी हैं। कितने विद्यार्थी हैं, कुल टोटल जो है साठ विद्यार्थी हैं। उसके बाद पचास प्रतिशत विद्यार्थी प्रथम श्रेणी में, चालीस प्रतिशत विद्यार्थी दूसरी श्रेणी में। टोटल कुल परसेंटेज, कुल यहां लिखिएगा, यहां लिखिएगा, हम जानते हैं, हम जानते हैं टोटल सौ परसेंट होता है, टोटल सौ परसेंट होता है। यदि, यदि पचास परसेंट प्रथम में, यदि पचास परसेंट प्रथम और चालीस परसेंट द्वितीय में, चालीस परसेंट द्वितीय श्रेणी में, द्वितीय श्रेणी में, द्वितीय श्रेणी में उत्तीर्ण होते हैं, उत्तीर्ण होते हैं, होते हैं, तो तृतीय श्रेणी में, नीचे मैं मिटा देता हूं, होते हैं तो तृतीय श्रेणी में उत्तीर्ण, तृतीय श्रेणी में उत्तीर्ण, तृतीय श्रेणी में उत्तीर्ण, उत्तीर्ण बच्चे, उत्तीर्ण बच्चे कितने होंगे, टोटल सौ परसेंट है, पचास और चालीस प्रथम और द्वितीय श्रेणी में पास हो जाते हैं, पचास चालीस नब्बे, सौ में से नब्बे गया दस परसेंट, दस परसेंट बच्चा तृतीय श्रेणी में उत्तीर्ण है। आपसे क्वेश्चन पूछ लिया गया है कि तृतीय श्रेणी में उत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या बताइए। इस तृतीय श्रेणी में, ऐसे लिखिएगा आप, तृतीय श्रेणी में उत्तीर्ण, उत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या, विद्यार्थियों की संख्या, विद्यार्थियों की संख्या, विद्यार्थियों की संख्या कितनी हो जाएगी तृतीय श्रेणी में, टोटल विद्यार्थी कितने हैं, साठ गुणे दस बटे सौ कर लीजिएगा, आपका आ जाएगा छह, छह विद्यार्थी जो है तृतीय श्रेणी में उत्तीर्ण है। ठीक है भैया, समझ गए। देखिए मित्रों, अठारहवां सवाल आपके बीच क्या दिया गया है, अठारहवां सवाल आपके बीच दिया गया है ए बराबर, ए बराबर ऋण दो, ए बराबर ऋण दो, तो फाइव ए स्क्वायर धन फोर ए ऋण दो का मान ज्ञात करना है। तो ए की जगह पर ऋण दो रख दीजिए, पांच ऋण दो का वर्ग धन चार ऋण दो ऋण दो, ऐसे करना है आपको। पाँच ऋण दो का वर्ग करेंगे कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा, धन धन ऋण का गुणा यहाँ पे करेंगे तो ऋण आठ आ जाएगा और ऋण दो यहाँ पे लिखा गया है। पाँच चौका बीस, ऋण आठ ऋण दो, ऋण आठ ऋण दो दोनों जो ऋणात्मक होते हैं जुड़ जाते हैं। बीस ऋण आठ दो दस, बीस में से दस गया दस, पहले क्या आ गया दस, ठीक है। दूसरा क्या दिया गया है, दूसरा दिया गया है ए की घात, ए की घात तीन धन चार ए स्क्वायर धन तीन ए, इसकी वैल्यू ज्ञात करना है ए बराबर ऋण दो रख करके, तो ऋण दो रख दीजिए, ऋण दो की घात तीन धन चार गुणे ऋण दो का वर्ग धन तीन ब्रैकेट में ऋण दो कर दीजिए, ऋण दो का घात तीन करेंगे ऋण आठ आ जाएगा, धन चार ऋण दो का वर्ग चार ही होगा, धन ऋण का गुणा ऋण छह हो जाएगा, ऋण आठ धन चार चौका सोलह ऋण छह, आठ और छह जोड़ेंगे ऋण चौदह आ जाएगा, धन सोलह आ जाएगा, ऋण चौदह धन धन सोलह, तो एक धन है एक ऋण है हमेशा घटता है, सोलह में से चौदह गया दो, प्लस का कि माइनस का, प्लस का, क्योंकि सोलह बड़ा है, ठीक है। तो पूरे अट्ठारह सवाल आपके बीच यही रहे मित्रों, ठीक है, पूरे अट्ठारह सवाल यही रहे। मुझे पता है कि सवाल आप लोगों ने अभी तक मिला लिया होगा आप अपने अपने बड़े भाई छोटे भाई से की सहायता से, वैसे आप देख लीजिएगा मैंने आपके लिए सवाल। देखिए मित्रों, सबसे बड़ी बात है आपका पेपर नहीं बना, ठीक है, आपका पेपर नहीं बना और आप जो है चिंता में हैं। देखिए मित्रों, चिंता में मत रहिए, जो पेपर आपने करके आया है उस पर आप भरोसा करिए, ठीक है। कितने नंबर पास मार्किंग होता है, बारह नंबर, ठीक है ना, बारह नंबर पास मार्किंग होता है। अगर आपने बहुविकल्पीय, आपने अगर बहुविकल्पीय, बहुविकल्पीय मान लीजिए एक आध किसी का गलत हो गया, कोई बात नहीं है, बहुविकल्पीय और अतिलघुत्तरीय, ठीक है, बहुविकल्पीय और अतिलघुत्तरीय प्रश्न जो है सही किए होंगे, ठीक है, सही किए होंगे, एक आध गलत हो जाए, दो गलत हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर सही किए होंगे और लघुत्तरीय में कुछ कुछ सवालों को कुछ भी हल किए होंगे, कुछ भी कुछ सवालों को कुछ भी हल किए होंगे, या दो तीन सवाल आपके सही हो गए, दो तीन सवाल आधा आधा करके आपने छोड़ दिया। मित्रों क्वेश्चन जो यहाँ पे जो क्वेश्चन होता है, जो लघुत्तरीय सवाल होते हैं, लघुत्तरीय सवालों को आपने पूरा किया तो आपको दो नंबर देना है, उन्हें पक्का देना है। और जो अतिलघुत्तरीय सवाल हैं, अतिलघुत्तरीय सवाल है आपने सही किया तो एक नंबर पूरा देंगे। मान लीजिए लघुत्तरीय सवाल में कुछ दूर तक आपने सही किया, उसके बाद आपने थोड़ा सा गड़बड़ा दिया, तो क्या स्टेप मार्किंग होती है मित्रों? मैं उम्मीद मतलब कि स्टेप मार्किंग बिल्कुल होती है, कोई दिक्कत आपको नहीं लेनी, आपको नंबर दिया जाता है, ठीक है, तो आपको टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। अपने ऊपर भरोसा आप किए हैं, आपने अगर 12 नंबर सही करके आया है तो आप जरूर पास होंगे, आप इस दिमाग से निकाल दीजिए। हाँ, कुछ बच्चों का पेपर बहुत ज़्यादा खराब हो गया, वो कह रहे हैं भैया हमारा बैक लग जाएगा, हंड्रेड परसेंट बैक लग जाएगा, पूरी सकारात्मकता से बोल रहे हैं। तो मित्रों अगर बैक लग जाता है तो अगली बार 2024 में जब फिर प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा होगी उसी समय आप बैक क्लियर कर पाएंगे। बीच में स्क्रूटनी वगैरह आती है, उसका कोई फायदा नहीं होता है, आप जानते हैं, ठीक है मित्रों।
तो प्रथम सेमेस्टर के छात्रों के लिए अब बात हो गई, अब प्रथम सेमेस्टर के छात्र जा सकते हैं। तृतीय सेमेस्टर के छात्रों के लिए मैं बात बता दूं, तृतीय सेमेस्टर वालों के लिए मित्रों, आज जो है प्रथम सेमेस्टर का कौन कौन सा पेपर था मुझे पता है, आप सभी को पता होगा। आज प्रथम सेमेस्टर का विज्ञान था, विज्ञान था, गणित था, विज्ञान था, गणित था और सामाजिक विज्ञान था। क्या था? विज्ञान, गणित और सामाजिक विज्ञान, ये तीन पेपर जो है आज प्रथम सेमेस्टर के हुए हैं। और कल जो है बाल विकास था, पहले दिन बाल विकास था और शिक्षण अधिगम था। क्या था? बाल विकास था और शिक्षण अधिगम था, ठीक है, बाल विकास था और शिक्षण अधिगम था। तो मैं आपको बता दूं मित्रों, गणित विषय को भी मैं ले लेता हूं, गणित विषय को भी ले लेता हूं, विज्ञान को, सामाजिक विज्ञान को, बाल विकास, शिक्षण। आज पांच पेपर संपादित हो गए हैं प्रथम सेमेस्टर वाले। मैं आपको बता दूं, चाहे पवन सीरीज आप पढ़ रहे हैं, चाहे राजन सीरीज आप पढ़ रहे हैं, निश्चित तौर पे जो भी क्वेश्चन आए हैं, जो भी क्वेश्चन आपकी परीक्षा में बने हैं, 70 टू 80 परसेंट क्वेश्चन जो है पिछले वर्ष के बने हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बने हैं, ठीक है, पिछले वर्ष के पेपर बने हैं। कोई दिक्कत आपको नहीं लेनी है। जैसे गणित विषय के कॉन्सेप्ट आपको मैंने वीडियो दिया है, उससे आप पूरा कर लिए होंगे, और उसके बाद अगर प्रीवियस ईयर का पेपर किए होंगे तो हंड्रेड परसेंट आप जो है पंद्रह प्लस नंबर गिरते पड़ते जरूर पा जाएंगे, ठीक है। उसी तरीके से तृतीय सेमेस्टर वालों को मैं बताना चाहूंगा, आप लोग अच्छी तरीके से पढ़ाई करिए, लेकिन प्रीवियस ईयर पेपर को आप करके जाना, प्रीवियस ईयर पेपर को करके जाना, ठीक है। और अगर आप लोग चाहेंगे, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं प्रीवियस ईयर पेपर कहो तो तृतीय सेमेस्टर वालों आपको दो तीन प्रीवियस ईयर पेपर करा दूं। प्रीवियस ईयर जो 2016 में हुआ, 17 में हुआ, 18 में हुआ, वो मैं करा सकता हूं, ठीक है। आप कहिएगा कल कल मतलब अभी तक कितने दिन, कब से पेपर अच्छा से सात को आपका पेपर लगेगा ना, सात को तो करा दूंगा, दो तीन पेपर मैं आपका प्रीवियस ईयर करा दूंगा, अगर आप लोग कहेंगे तो करा दूंगा, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर पेपर गणित विषय का जरूर आ रहा है। और एक चीज मैं आपको एक सुझाव मैं देना चाहूंगा मित्रों, जो भी बच्चा डीएलएड कर रहा है, दिल पे हाथ रख करके बताइएगा कि क्या सीरीज से क्वेश्चन आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। आपको जो है, मैं जो लुकुर लुकुर शब्द इस्तेमाल करता हूं, क्या दिन भर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे डीएलएड डीएलएड करने की कोई जरूरत है? तो आपके दिल से आवाज आएगी, नहीं भैया मुझे डीएलएड डीएलएड करके करने की दिन भर में जरूरत नहीं है। क्योंकि मैं आपको बता दूं, कंपटीशन आगे तगड़ा होने वाला है, है ना। जो मैं सुझाव देता हूं, आठ तारीख के बाद आप कुछ बच्चे क्या होंगे जानते हैं, आठ तारीख के बाद कुछ बच्चे चतुर्थ सेमेस्टर के लिए लग जाएंगे बढ़िया से, क्योंकि भाई आपको डीएलएड अगर करना है चतुर्थ सेमेस्टर की सीरीज लाइए, बुक लाइए, पढ़िए। लेकिन ध्यान रखिएगा आपको आगे यूपी टेट देना है और सुपर टेट देना है और अच्छा कंपटीशन करना है ना, तो आपको डीएलएड जो होता है इतना कॉन्फिडेंस आप बना के चलो, इतना बेसिक आप मजबूत कर लो कि जो भी बच्चा तृतीय सेमेस्टर में होगा, पंद्रह दिन पंद्रह दिन पहले उसने सीरीज पढ़ा, प्रीवियस ईयर पेपर पढ़ा और आज जो है अच्छा पेपर करके आया है, वो पूरा कॉन्फिडेंस में रहे।
अगर आपका बेसिक बहुत कमजोर है तो जिस टॉपिक से रिलेटेड दिक्कत होती वही आप देखिए, नहीं तो आगे आपको तैयारी करने की जरूरत है टीचर बनने की, ना कि डीएलएड करने की। ये हवा बना दिए हैं यार कुछ लोग डीएलएड को। लगातार हमारे पास मैसेज आते हैं, भैया मैराथन दे दीजिए संस्कृतिया का, और उसके बाद मूल्यांकनमा का मैराथन दे दीजिए। भैया आपको डीएलएड केवल करना है क्या? मैं जब आपको विश्वास दिला रहा हूं कि राजन सीरीज है, पवन सीरीज है, यार उसका पूरा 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 चीज आ रहा है, तो क्या मैराथन लोगे आप लोग? मैराथन मैं कराऊंगा, निश्चित तौर पे कराऊंगा, लेकिन आपको शिक्षक बनने की जो अंतिम लड़ाई होगी उसमें मैं मैराथन दूंगा, ठीक है। अभी आप लोग मेरे ऊपर अगर भरोसा करते हो ना, तो भरोसा करके एक बार देखो, निश्चित तौर पे आप भरोसा कर ही रहे हो। जब अंतिम लड़ाई होगी उस समय मेरे मैराथन चलेंगे, और मुझे पता है कि मैं पूरा जान झोंक दूंगा, लेकिन आपको जो है अंतिम सफलता जरूर दिलवाऊंगा। उसी के लिए मैं लड़ाई लड़ रहा हूं। अगर मेरी लड़ाई जो है यूट्यूबर बनने की होती ना, मेरी लड़ाई अगर यूट्यूबर बनने की होती, जो लोग मुझे आते हैं उल्टा सीधा कमेंट करके चले जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आपका कमेंट लाजमी है, करिए, आपका संवैधानिक अधिकार है। लेकिन अगर मुझे यूट्यूबर बनना होता, दिन भर में पांच वीडियो देता राजन सीरीज पवन सीरीज का फोटो चपका करके, और मुझे पता है कि डीएलएड का हर एक बच्चा हमको जानता और मुझे लाइक करता, मुझे शेयर करता, मुझे सब्सक्राइब करता और बढ़िया बढ़िया कमेंट लिखता। लेकिन मुझे फिर से एक बार मैं कहना चाहूंगा भाई, मुझे उससे फायदा मुझे होता, आपको फायदा बिल्कुल नहीं होता, ठीक है। आपको समस्या होती, मेरा तो फायदा होता, मेरे डॉलर बढ़ते, अर्निंग बढ़ती, जहां पच्चीस पाता हूं वहां तीस पैंतीस हजार पाता, लेकिन घाटा आपको होगा, ठीक है ना। तो भरोसा करिए अपने भाई के ऊपर। जो मैं कहता हूं, अगर जिस जिस रणनीति के साथ मैंने आपको स्ट्रेटजी बताई थी, अगर आपने फॉलो किया है तो किसी भी पेपर में आपका बैक लग गया है तो बताइएगा। हंड्रेड परसेंट मैं आज पिछले तीन सालों से डीएलएड को देख रहा हूं, पिछले तीन सालों से यूपी टेट सी टेट और इस, इस सब क्षेत्र में हूं, तो मुझे पता है भाई पेपर कहां से आएगा। इसी वजह से मैं आपको मैराथन संस्कृत के लिए कितनी बार बच्चों ने कहा, इसी वजह से मैं आपका नहीं दिया। आठ वीडियो पंचामृत श्रृंखला का बनाया हूं, उठा करके देख लो, बीस बीस पच्चीस पच्चीस मिनट का वीडियो है, दोबारा से क्या मतलब है इधर उधर करने की, ठीक है। तो उम्मीद करिएगा आने वाले समय में आपका कंपटीशन बढ़ेगा। आपको केवल डीएलएड डीएलएड करके नौकरी नहीं मिलने वाली है, आपको कंपटीशन करनी है, आपको जीएस पूरा पढ़ना पड़ेगा, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री और ज्योग्राफी पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद आपको रीजनिंग वगैरह, मैथ वगैरह पढ़ने पड़ेंगे, तब जाकर के कहीं आप जो है उनकी कैटेगरी में आएंगे जो 2017 से बैठे हुए हैं, आपकी लड़ाई उनसे है। बाकी जो समझदार बच्चे हैं समझ रहे हैं कि हम क्या बोलना चाहते हैं, है ना। अभी फिलहाल परीक्षाएं दीजिए, परीक्षा के बाद मैं आपको रणनीति तय करने वाला हूं कि आपको आगे क्या करना है, नहीं तो बर्बादी के रास्ते पर आप लोग जा रहे हैं, ठीक है। चलिए आखिरी लाइन बोल करके वीडियो को समाप्त करूंगा। जो भी मुझे कुछ भी कहना हो आप आकर के कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं, लेकिन अगर मेरे से पढ़ने वाला दस बच्चा भी मेरे ऊपर भरोसा करता है तो यकीन मानिएगा नितिन उपाध्याय आपके भरोसे को कभी कम नहीं होने देगा, अनवरत बढ़ाएगा। निरंतर आपके लिए मैं प्रयास करूंगा बेहतर करने के लिए, और इसी वजह से मैं यूट्यूब पर आया हूं। यूट्यूबर यूट्यूबर बनने के लिए आता ना तो आज बहुत पहले मैं यूट्यूबर बन गया होता, आज सब्सक्राइबरों की संख्या बहुत ज़्यादा होती, मुझे पता है। आज सब्सक्राइबर सब्सक्राइबर कम है क्योंकि मैं बहुत जल्दी बोलता भी नहीं हूं। सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए।
चलिए आखिरी लाइन बोल करके वीडियो को समाप्त करूंगा। यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या वहीं से जल भी निकलेगा। ना हो मायूस न घबराई अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। भाई के ऊपर अगर आपने भरोसा किया है तो आने वाला समय आपको शिक्षक की कुर्सी पर अगर न बैठा दूं तो उसी दिन मेरा नाम बदल देना। प्रयास करूंगा, पूरी तरीके से जान लगा दूंगा, लेकिन आपको डीएलएड कराने का मेरा, मेरा, मेरा कोई उद्देश्य नहीं है, आपको शिक्षक बनाने के उद्देश्य से मैंने यहां पर आया है। ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।